तो स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Pankaj study centre में। तो इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और इससे भी पीछे मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना रखा है, आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके जरूर चेक कर ले, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन को लेते हैं और बढ़िया समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पहला प्रश्न क्या कहता है कि बिंदु P छः कॉमा माइनस पाँच का भुज है, इसमें भुज बताना है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि जैसे कि कोई बिंदु P होता है मान लो, और इसमें जो पहला होता है वो x होता है और दूसरा y होता है, ठीक है। और x को हम भुज बोलते हैं, क्या बोलते हैं, भुज बोलते हैं, और y को हम क्या बोलते हैं, कोटि बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोटि। कहने का मतलब पहला इसमें ये है, ये x हमारे पास है और दूसरा ये y है, और x को हम कहते हैं भुज, y को कहते हैं कोटि। तो इसमें कहता है कि बिंदु इतना इतना का भुज ज्ञात कीजिए। भुज बोले तो x वाला, तो x हमारे पास 6 है, यही भुज हो गया। तो भुज का मान जो आंसर आया निकल करके भैया वो 6 आंसर आया, ठीक है। तो भुज का मान हमने निकाल लिया। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, दूसरा कहता है कि बिंदु दो कॉमा तीन किस पाद में है। अब इसमें जैसे किस पाद में है या किस चतुर्थांश में है ये आपको बताना है। तो सबसे पहली बात है, हम इसको समझ लेते हैं चतुर्थांश को। जैसे ये ग्राफ मैंने बनाया, ठीक है, रेखा खींचा मैंने, और यहाँ पे देखोगे भैया कि ये हमारे पास x और ये हमारे पास x डैश, ये हमारे पास y, ये हमारे पास y डैश। इधर जो भी संख्या होगा प्लस वाला संख्या होगा, ठीक है, प्लस में जो भी संख्या होगा, इधर जो भी संख्या होगा ऊपर ये भी प्लस में संख्या होगा, है ना, क्या होगा, प्लस में सब संख्या होगा। इधर जो भी संख्या होगा क्या होगा, माइनस में होगा, माइनस में सारे के सारे संख्या होंगे, और नीचे भी क्या होंगे, माइनस में संख्या होंगे, करेक्ट। तो ये हमारे पास प्रथम पाद कहलाता है, ये द्वितीय पाद कहलाता है, ये तृतीय पाद कहलाता है, ये चतुर्थ पाद कहलाता है। अब चिन्ह पता करेंगे। सबसे पहले हम x का चिन्ह लिखते हैं, तो इधर देखेंगे तो x वाला सब चिन्ह क्या है, प्लस में, तो प्लस लिखेंगे, और y वाला क्या है, सब प्लस में है, तो हम प्लस में लिखेंगे। तो प्रथम पाद में आ गया चिन्ह प्लस प्लस का। द्वितीय पाद में हम देख रहे हैं कि x वाला माइनस का है तो माइनस का लिखेंगे पहले, और y वाला क्या है, प्लस का, तो हम प्लस का लिखेंगे, ठीक है। तो द्वितीय पाद में माइनस प्लस का चिन्ह आ रहा है, ठीक है। तृतीय पाद में देखिए, सबसे पहले x वाला लिखेंगे तो x वाला माइनस का है, और यहाँ y वाला क्या है, तो y वाला भी माइनस का है, तो हम लिखेंगे क्या, माइनस कॉमा माइनस। तो तृतीय पाद में दोनों माइनस में होगा। चतुर्थ पाद में पहले एक्स वाला लिखेंगे तो एक्स वाला प्लस का है तो प्लस लिखेंगे, कॉमा वाई वाला माइनस का है तो माइनस लिखेंगे, तो चतुर्थ पाद में प्लस माइनस। अब देखो इसमें चिन्ह से ही मतलब रहता है। अब इसमें अगर मैं आपसे पूछूं कि माइनस के तीन कॉमा माइनस के चार किस पाद में है, तो संख्या से हमें मतलब नहीं रहता है, हमें चिन्ह से मतलब रहता है। चिन्ह देखिए माइनस का है, माइनस का है, तो माइनस माइनस किस पाद में है, माइनस माइनस तृतीय पाद में है, तो ये हो गया तृतीय पाद में, ठीक है, करेक्ट। अब उसी तरीके से पूछ रहा है कि दूसरा में बिंदु दो कॉमा तीन किस पाद में है, तो ये प्रथम पाद, द्वितीय पाद, तृतीय पाद, चतुर्थ पाद। तो दो प्लस के तीन, यानी कि देखिए आगे भी प्लस छिपा हुआ है, इसके भी आगे प्लस छिपा हुआ है, तो प्लस प्लस किसमें होता है, प्लस प्लस प्रथम पाद में होता है। तो इसका जो आंसर होगा भैया किस पाद में, तो प्रथम पाद में। क्या होगा भैया, प्रथम पाद, ठीक है, आप लोग लिख लेना प्रथम पाद, ओके, इसका करेक्ट आंसर हो गया, या प्रथम चतुर्थांश। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, तीसरा प्रश्न कहता है कि यदि x बराबर a y बराबर b समीकरण x माइनस वाई बराबर दो और तथा x plus के y बराबर चार के हल हो तो a और b का मान ज्ञात कीजिए। हमें ये निकालना है। सिंपल सी बात है, कंडीशन a के जगह पे यानी x के जगह पे a रखना है, y के जगह पे b रखना है। तो देखिए यहाँ पे कहता है क्या, x है ना, x के जगह पे a रखना है तो हम रखेंगे a और माइनस के b के जगह पे यानी y के जगह पे b रखना है तो b रखेंगे और बराबर दो है तो दो। ये समीकरण एक है। दूसरा समीकरण में देखो x के जगह पे तो हमें a रखना है और प्लस में b के जगह पे क्या रखना है, यानी y के जगह पे b रखना है और बराबर में क्या चार है तो चार। ये समीकरण हमारे पास दो है। हम क्या करेंगे, इसको विलोपन विधि से सॉल्व कर लेते हैं। इसको लिख देते हैं जोड़ने पर, जोड़ने पर लिखेंगे तो चिन्ह नहीं बदलता है, ठीक है, जोड़ने पर, और घटाने पर लिखते हैं तो चिन्ह बदल जाता है, ठीक है। एक प्लस का और एक ही प्लस का, ये दोनों प्लस का तो एगो ए एगो ए जोड़ेंगे तो दो गो ए होगा, ठीक है। ये माइनस का ये प्लस का कट जाएगा, कहानी खत्म। बराबर में चार और दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। इसीलिए ए बराबर क्या हो जाएगा, काट दो, दो तिहाई छः कट गया, तो ए का मान आ गया तीन, ठीक है। अब ए का मान हम समीकरण एक में रख देंगे तो क्या आ जाएगा, ए के जगह पे तीन रखेंगे और माइनस के बी बराबर दो, माइनस के बी बराबर क्या होगा दो, ये प्लस का पक्षांतर में माइनस का तीन, तो माइनस के बी बराबर हो जाएगा दो में से अगर माइनस तीन घटा देंगे तो माइनस के एक, माइनस माइनस कैंसिल, तो बी का मान हो जाएगा एक, ठीक है। ये हमारे पास आंसर हो जाएगा, करेक्ट। तो ए का मान तीन और बी का मान एक। अब देख लो चौथा प्रश्न है हमारे पास। चौथा प्रश्न क्या है कि समीकरण x square plus two x plus के फोर बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति है। हमें मूलों की प्रकृति बतानी है, तो देखो हम सबसे पहले कंडीशन बता देते हैं, नहीं तो पहले सॉल्व कर लेते हैं। मूलों की प्रकृति हम निकालते हैं विवेचक की मदद से, यानी डी बराबर से, यानी डी की फॉर्मूला से। तो डी बराबर क्या होता है, बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी होता है, ठीक है। अब यहाँ से पुट करेंगे तो बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी, तो बी के जगह पे हम रखेंगे दो, दो का स्क्वायर करेंगे और माइनस के चार गुने में ए, ए के जगह पे एक्स स्क्वायर इसमें वन छिपा रहा तो वन लिखेंगे और गुने में सी के जगह पे चार लिखेंगे। कुल मिला के कहा जाए तो ये चार होगा और माइनस के चार चौके ये सोलह हो जाएगा। तो कहा जाए तो चार में से अगर सोलह को घटाएंगे तो माइनस के बारह हो जाएगा। तो डी का मान आ गया माइनस के बारह। तो डी का मान अगर माइनस के बारह आ गया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, डी का मान जो वैल्यू आया माइनस के बारह, मतलब जीरो से ये छोटा है, माइनस बारह तो जीरो से छोटा है, तो हम इसको लिख सकते हैं कि डी का जो वैल्यू है भैया वो जीरो से छोटा है। देखो ये जिधर घुमा रहता है वो संख्या बड़ा होता है, तो ये इधर घुमा हुआ है, इसका मतलब जीरो क्या है, बड़ा है, किससे, डी से, क्योंकि डी का वैल्यू माइनस के बारह अगर यहाँ पे रखेंगे तो माइनस के बारह से बड़ा ना है जीरो, ठीक है, इसलिए इधर घुमा दिए। तो याद रखना कंडीशन तीन होता है मूलों की प्रकृति में। अगर डी का मान, डी का मान जीरो से छोटा होता है, डी का मान जीरो से छोटा होता है, उस स्थिति में मूल क्या होता है, अवास्तविक होता है। मूल क्या होता है, अवास्तविक, अवास्तविक होता है। तो इसका जो मूलों की प्रकृति निकल के आ गया वो अवास्तविक, ठीक है। और समझो कि यदि डी का मान, डी का मान जीरो से बड़ा हो, जीरो से क्या हो, बड़ा हो, जैसे कोई प्लस वाला संख्या हो, उस स्थिति में क्या होता है, तो भैया उस स्थिति में क्या होता है, मूल जो होता है वो समान होता है, या ऐसे कह सकते हैं कि मूल वास्तविक एवं असमान होता है। ऐसे कहो कि मूल वास्तविक, मूल जो होता है वो वास्तविक होता है, वास्तविक एवं असमान होता है। क्या होता है, असमान मान होता है, ठीक है। अगर d का मान जीरो के बराबर आता है, यानी d का वैल्यू जीरो आता है, तो उस स्थिति में मूल वास्तविक एवं समान होता है। मूल क्या होता है, वास्तविक, वास्तविक एवं क्या होता है, समान होता है, समान होता है। ये तीन कंडीशन है, इसको ध्यान रखना। ये इसका कंडीशन, ये इसका कंडीशन, ये इसका कंडीशन, तीन कंडीशन है। तो हमारे पास जो आया था d का मान जीरो से छोटा आया था, इसलिए ये इसका मूल अवास्तविक होगा, यानी इसे कह सकती वास्तविक नहीं, ठीक है, करेक्ट ना। तो आपने समझ लिया। आइए पांचवा प्रश्न सॉल्व करते हैं। पांचवा क्या कहता है कि बिंदुओं चार कॉमा माइनस एक और दो कॉमा तीन के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। हमें दूरी ज्ञात करना है, बड़ा सिंपल है। सबसे पहले इसमें जो दो बिंदु है, इसमें एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है और ये वाई टू है, ठीक है।
तो अब यहाँ पे हमें दूरी ज्ञात करना है इन दोनों के बीच की दूरी, तो दूरी सूत्र क्या होता है वो लिख लेते हैं सबसे पहले, दूरी सूत्र, ठीक है। दूरी सूत्र क्या होता है भैया, वो होता है एक्स टू माइनस के एक्स वन का होल स्क्वायर और प्लस के वाई टू माइनस के वाई वन का होल स्क्वायर का क्या होता है, रूट अंडर, क्या होता है भाई, रूट अंडर, करेक्ट। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक्स टू का वैल्यू क्या है, एक्स टू का वैल्यू दो है, हम लिखेंगे दो माइनस के एक्स वन का वैल्यू क्या है चार, तो हम लिखेंगे चार, इसका कर देंगे होल स्क्वायर प्लस के वाई टू का वैल्यू क्या है, तो वाई टू का वैल्यू तीन है, तो हम लिखेंगे तीन माइनस के वाई वन का वैल्यू क्या है, माइनस के एक है, तो ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा प्लस का एक, इसका कर देंगे होल स्क्वायर और लगा दो रूट अंडर, करेक्ट ना। देख लो दूरी सूत्र याद रखना है, ये दूरी सूत्र है, ठीक है। दो में से चार जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस के दो, माइनस के दो का स्क्वायर करेंगे तो चार प्लस तीन एक चार और तीन एक चार हुआ, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, रूट लगा दो। कहने का मतलब सोलह चार बीस हो गया और रूट अंडर। बीस को कैसे तोड़ सकते हैं, तो बीस को आप तोड़ सकते हैं, जैसे बीस है फैक्टर कर दो, दो से दस हो जाएगा, दो से पाँच हो जाएगा। तो रूट क्या कहता है, दो को दो में से एगो बाहर और जिसका जोड़ा न लगता है रूट के अंदर, तो इसको लिख सकते हैं दो रूट अंडर पाँच इकाई। ये हमारे पास आंसर आ गया, करेक्ट ना, कोई दिक्कत नहीं हुआ है ना। तो ये आंसर आ गया। अब हम क्या ज्ञात करेंगे भैया, पांचवा तो हो गया, छठा प्रश्न। छठा क्या कहता है कि बिंदुओं, क्या कहता है, बिंदुओं चार कॉमा दस और दो कॉमा दो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु, मतलब इसका और इसका मध्य बिंदु ज्ञात करना है, और मध्य बिंदु जो आएगा उसके, उस बिंदु के और इस बिंदु की दूरी ज्ञात करनी। कहता है ना कि ये और ये को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु, तो इन दोनों का पहले मध्य बिंदु ज्ञात कर लेंगे और जो मध्य बिंदु आएगा उसके साथ और इसका दूरी ज्ञात कर लेंगे, यानी दूरी सूत्र से हम ज्ञात कर लेंगे। कैसे ज्ञात करेंगे हम बताते हैं आपको। देखिए क्या करेंगे, चार कॉमा दस है, ये हमारे पास एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ठीक है। और कहता है मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु, तो सबसे पहली बात है मध्य बिंदु का फॉर्मूला क्या होता है, तो मध्य बिंदु बराबर होता है भैया एक्स वन प्लस के x two by two comma y one plus के वाई टू बाई टू, ये होता है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, एक्स वन हमारे पास है चार और प्लस के एक्स टू हमारे पास है दो और बट्टे में हो जाएगा दो कॉमा वाई वन हमारे पास है दस और प्लस के वाई टू हमारे पास है दो, ये हो जाएगा बट्टे में दो। अब देखो इसको हम अगर सॉल्व करेंगे, चार दो छः बटा में दो कॉमा दस दो बारह बटा में दो, दो तिहाई छः कटा और दो छक्के बारह कटा, तो कहने का मतलब हमारे पास क्या है तीन कॉमा छः आया ये बिंदु। तो ये बिंदु और फिर मध्य बिंदु तो निकल गया, मध्य बिंदु जीरो कमा दो की दूरी ज्ञात कीजिए, तो ये बिंदु आ गया मध्य बिंदु, और इसके साथ दूरी ज्ञात करना है, तो ये बिंदु है जीरो कॉमा दो, इन दोनों के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू और ये वाई टू हो जाएगा कि नहीं। तो दूरी सूत्र क्या कहता है, दूरी सूत्र वही आपको लिखे थे ना, दूरी सूत्र, दूरी सूत्र बराबर क्या होता है, तो दूरी सूत्र बराबर जो होता है भैया वो होता है एक्स टू माइनस के एक्स वन का होल स्क्वायर और प्लस के वाई टू माइनस के वाई वन का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा रूट अंडर, ठीक है। एक्स टू हमारे पास क्या है, एक्स टू हमारे पास है जीरो माइनस के एक्स वन हमारे पास है तीन, इसका कर देंगे whole square plus Y two हमारे पास क्या है भैया, वाई टू हमारे पास है दो, दो माइनस वाई वन क्या है छः, तो छः इसका कर देंगे होल स्क्वायर। अब हमारे पास क्या आ जाएगा, देखो जीरो में से तीन घटाएंगे तो तीन ही रहेगा ना, तीन का स्क्वायर करेंगे प्लस का नौ हो जाएगा, घटेगा तो नहीं। अब प्लस दो में से छः गया तो माइनस के चार, माइनस के चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, प्लस का सोलह नौ पच्चीस होता है का, हाँ पच्चीस होता है, पच्चीस का रूट क्या होता है पाँच, तो पाँच इकाई हमारे पास आंसर आ गया, करेक्ट ना। तो छठा हमने निकाल लिया पाँच आंसर, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। आइए ना अब सातवां प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों अब जो है सातवां प्रश्न है। सातवां प्रश्न कहता है कि यदि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक ए है दो कॉमा चार और बी जीरो कॉमा छः और तथा सी है चार कॉमा माइनस के छः हो तो त्रिभुज के केंद्रक के निर्देशांक होंगे। तो केंद्रक के निर्देशांक का फॉर्मूला था, हम आपको बताएंगे। यहाँ तीन बिंदु, एक ये है, एक ये है, एक ये है। सबसे पहली बात है यहाँ पे ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये हमारे पास एक्स टू है, ये वाई टू है, ये हमारे पास एक्स थ्री है और ये वाई थ्री है। तो केंद्रक के निर्देशांक बराबर क्या होता है वो हम लिख लेते हैं सबसे पहले। तो हम आपको बता दें यहीं पे कि केंद्रक के निर्देशांक होता है एक्स वन, यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, लिखते हैं केंद्रक के निर्देशांक, केंद्रक के निर्देशांक है ना, निर्देशांक। तो भैया केंद्रक के निर्देशांक बराबर क्या होता है कि एक्स वन प्लस के एक्स टू प्लस के x three by three comma Y one plus के वाई टू प्लस के वाई थ्री बाई थ्री, ये फॉर्मूला हुआ इसका। अब इसी पे हम पुट करेंगे, कैसे करेंगे देख लो भैया। हमारे पास देख लो कि यहाँ पे हमने सब लिख दिया सातवां में, एक्स वन दो है, एक्स टू जीरो है और एक्स थ्री चार है, मतलब दो जीरो चार, इसमें दो प्लस के जीरो प्लस में चार और बट्टे में तीन कॉमा। आइए वाई वाला में वाई वन हमारे पास चार है, वाई टू छः है और वाई थ्री माइनस के एक है, मतलब चार छः माइनस एक, चार प्लस के छः और प्लस के यानी माइनस के एक, ये वाला, ठीक है, और बट्टे में तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे, चार और दो कितना हो जाएगा छः, छः बट्टे में तीन, कॉमा चार चार छः चार दस, दस में से माइनस एक घटेगा तो नौ होगा, नौ बट्टे तीन, काटेंगे इसको, तीन दूनी छः तो दो आएगा, कॉमा तीन तिहाई नौ तो ये तीन आएगा, दो कॉमा तीन आंसर हमारे पास आ गया। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। आइए दोस्तों आठवां प्रश्न सॉल्व करेंगे। यदि बिंदु इतना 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 संरेख हो तो, संरेख हो तो हमें ज्ञात करना है। ये मान लो कि ये ए बिंदु, ये बिंदु और ये सी बिंदु। जब कोई तीन बिंदु दिया रहता है और वो कहे कि संरेख हो तो उस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो जीरो के बराबर होता है। क्या होता है? जीरो के बराबर। और त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको पता होना चाहिए, हम इससे निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ये एक्स थ्री है और ये वाई थ्री है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो हम क्या करेंगे, त्रिभुज के क्षेत्रफल से निकालेंगे। क्या आठवां प्रश्न है। आठवां प्रश्न त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बट्टा दो into X one into Y two minus के वाई थ्री है और प्लस के X two into Y three और माइनस के वाई वन है और प्लस के एक्स टू है, उस एक्स टू नहीं एक्स थ्री होगा, हाँ एक्स थ्री इंटू फिर वाई वन और माइनस के वाई टू होगा। ये है हमारे पास त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। अब इसी पे हम पुट करेंगे। देखिए एक्स वन का वैल्यू एक है, वाई वन का आ, दो है, है ना, इस तरीके से ले लेंगे और रखेंगे, मान पुट करेंगे, ठीक है। चलिए हम पुट करते हैं। हमारे पास एक बट्टा दो, ठीक है, इंटू एक्स वन का मान क्या है, तो एक्स वन का मान है एक दिया गया तो हम एक लिखेंगे, इंटू वाई टू का मान क्या दे रखा है, वाई टू का मान दे रखा है भैया जीरो, तो हम लिखेंगे जीरो माइनस के वाई थ्री, वाई थ्री का मान बी है ना, तो हम लिखेंगे बी, ठीक है, और प्लस में एक्स टू का मान क्या है, एक्स टू का मान जीरो दिया गया है, ओ तो जीरो रखते हैं। फिर वाई थ्री का मान बी है तो बी लिखेंगे और माइनस के आ, फिर वाई वन का मान क्या दे रखा है, वाई वन का मान दो है तो दो लिखेंगे और प्लस के एक्स थ्री, एक्स थ्री का मान दे रखा है ए तो हम ए लिखेंगे, करेक्ट, इंटू वाई वन का मान क्या दे रखा है, वाई वन का मान जो दे रखा है भैया वो दो दे रखा है, दो और माइनस के वाई टू का मान क्या दे रखा है, तो वाई टू का मान दे रखा है भैया जीरो, तो हम लिखेंगे जीरो, मैंने रख दिया। और देखो जब केंद्रक के जब कहता है कि कि संरेख हो तो संरेख हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, जीरो के बराबर, तो यहाँ बराबर में जीरो रखेंगे, ठीक है, याद रखना, ओके। तो हम बराबर में जीरो रख दिए हुए हैं, ओके। अब अब क्या होगा, कि जीरो से एक बट्टा दो तक कट जाएगा, क्योंकि ये गुना में बराबर से तो बट्टा में जाएगा, है कि नहीं, तो ये कट जाएगा। तो हम डायरेक्ट यहीं से अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब जीरो में से माइनस बी घटाएंगे, माइनस बी ये रहेगा, माइनस बी एक में गुना करेंगे तो माइनस का बी हो जाएगा। ये जीरो से देखो इसमें है ना, जीरो से सब में गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा, उसका तो कहानी खत्म हो गई, जीरो ही आएगा। और प्लस में ए से टू में गुना करेंगे तो टू ए होगा, क्योंकि दो में से जीरो घटाएंगे तो दो ही होगा, और दो से में गुना करेंगे तो दो ए बराबर में जीरो। अब देखो प्लस का टू ए तो टू ए और बराबर में माइनस का बी है, पक्षांतर करेंगे तो प्लस का बी हो जाएगा। ये हमारे पास आंसर आ गया, करेक्ट ना, टू ए बराबर बी। ओके, आई होप कि ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। भैया वीडियो पसंद आए तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद।